Welcome to our channel pharma lecture. So guys, आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे microbiology unit two identification of bacteria using staining techniques, और जिसके अंदर पढ़ेंगे simple staining, gram staining और acid fast staining. जो microbiology यूनिट वन की वीडियोस है गाइस, ऊपर आई बटन आपको शो हो रहा है, इस पर आप क्लिक करिए और देख सकते हो हमारी यूनिट वन की वीडियोस। गाइस वीडियो अच्छी लगी ये वाली तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों के साथ। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो गाइस ये पार्ट वन है यूनिट टू का, और इसके अंदर सबसे पहले हम लोग पढ़ रहे हैं स्टेनिंग का। स्टेनिंग मतलब क्या होगा, तो हम bacteria का स्टेनिंग करते हैं ताकि उसको हम आइडेंटिफाई कर पाएँ। कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, क्या करेंगे स्टेनिंग के अंदर, तो वो पढ़ लेते हैं इसके अंदर। तो in our surrounding many type of bacteria is present, मतलब कि हमारे सराउंडिंग में जो बहुत तरह के bacteria प्रेजेंट है, जैसे कि हमने स्टार्टिंग में टाइप्स पढ़े थे, जैसे cocci, bacilli, spirilli, round shape में है या सिलेंड्रिकल शेप में है या कॉमा शेप में है, किस शेप में है आखिर, तो वो हम आ, इसको आइडेंटिफाई करेंगे। जो ये bacteria होते हैं ये डिफरेंट टाइप्स के होते हैं और डिफरेंट टाइप्स की डिजीज़ कॉज करते हैं। जो ये bacteria होते हैं वो बहुत ही स्मॉल होते हैं, इनका साइज़, और जिनको हम अपनी नेकेड आई से नहीं देख सकते हैं गाइस, और जिसकी वजह से हम लोग माइक्रोस्कोप का यूज़ करते हैं और डाई सॉल्यूशन का यूज़ करते हैं bacteria को आइडेंटिफाई करने के लिए। और ये डाई सॉल्यूशन क्या होता है, तो ये मिथाइलिन ब्लू हो गया, क्रिस्टल वायलेट हो गया, सेफ्रानिन हो गया। सो गाइस ये आखिर डाई सॉल्यूशन हम कैसे यूज़ करते हैं, तो जैसा हमने सेमेस्टर वन में एनालिसिस का प्रैक्टिकल करते थे तो उसमें हम लोग इंडिकेटर का गाइस यूज़ करते थे। इंडिकेटर का जैसे कि फिनोप्थिलीन हो गया, मिथाइलिन ब्लू हो गया, इन सबसे क्या होता था, कलर चेंज होता था। वैसे ही इन डाई सॉल्यूशन का यहाँ पे यूज़ करना है हमें, कैसे यूज़ करना है वो हम आगे पढ़ेंगे स्टेनिंग के दौरान। जो स्टेनिंग टेक्निक है इससे हम आइडेंटिफाई क्या करते हैं, तो स्ट्रक्चर, कैसा स्ट्रक्चर है, राउंड है, सिलेंड्रिकल है, और उसका arrangement of bacteria by using different dye solution under microscope. उसका अरेंजमेंट जैसे कि वो पेयर्स में है, स्ट्रेप्टोकोकी है, सो इस टाइप से हम लोग आइडेंटिफाई करने वाले हैं। तो स्टेनिंग जो है वो टू टाइप से डिवाइडेड है, जो सिलेबस में है अकॉर्डिंग टू उसके अकॉर्डिंग मैं पढ़ा रहा हूँ गाइस। तो simple staining यहाँ पे हो गया, यहाँ पे डिफरे डिफरेंशियल स्टेनिंग, जो डिफरेंशियल स्टेनिंग में हम जनरली दो आते हैं, एक gram staining और एक acid fast staining. Gram staining में gram positive and gram negative दोनों के बारे में पढ़ना है। तो गाइस देख लेते हैं वीडियो को। Simple staining सबसे पहले जो simple staining है ये मेथड है of staining in which bacteria are stained by using a single stain या dye. So guys simple staining में सिर्फ एक तरह का स्टेन हम लोग करते हैं और जो स्टेन करने के लिए जनरली हम लोग कोई भी एक यूज़ करेंगे, जैसे मिथाइल, मिथाइलिन ब्लू, सेफ्रानिन या मैलाकाइट ग्रीन। तो गाइस इनमें से कोई एक ही यूज़ करना है, दो यूज़ नहीं करना है। ये हम लोग simple staining कर रहे हैं गाइस। अदर स्टेनिंग में बाकी हम लोग देखेंगे, बट इस स्टेनिंग में सिर्फ कोई सा भी एक ही यूज़ करना है। और जो ये स्टेनिंग है is only use to examine cell shape and arrangement of bacteria. इसकी वजह से हम लोग एग्जामिन यानी देख सकते हैं जो bacteria का शेप है, अरेंजमेंट है। इसका प्रिंसिपल, प्रिंसिपल क्या है, तो in simple staining generally use positive charges dye, यानी जो हम डाई सॉल्यूशन का यूज़ करेंगे वो पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए। So first we develop negative charge on the surface of bacteria, that means कि हमें जो bacteria हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं तो उसको सबसे पहले हम लोग नेगेटिव चार्ज में करना है कि उसके जो सरफेस है उस पर नेगेटिव चार्ज आ जाए, जिसकी वजह से जो हमारा डाई सॉल्यूशन है वो पॉजिटिव है और ये पॉजिटिव नेगेटिव को अट्रैक्ट करके ज्वाइन हो जाएगा, जिसकी वजह से हम लोग माइक्रोस्कोप में इजीली देख सकते हैं। तो ये bacteria के ऊपर जो नेगेटिव चार्ज है वो कैसे हम ला सकते हैं, तो by addition of O H negative या फिर removal of H plus ion, because जो bacteria होते हैं वो उनके सरफेस पर बहुत सारे कार्बोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट होते हैं। So we use dye and जो डाई कंटेन करता है positive charge which attract with negative charge, it will make visible of bacteria under microscope, यानी माइक्रोस्कोप के अंदर जो bacteria है वो विजिबल हो जाएगा ड्यू टू डाई सॉल्यूशन, वो अटैच हो जाता है। तो इसका प्रोसेस, प्रोसीजर क्या है, क्या क्या हम लोग प्रोसेस फॉलो करते हैं इसके प्रोसीजर में, तो देख लेते हैं। फर्स्ट स्टेप में हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक क्लीन ग्रीस फ्री स्लाइड लेते हैं। क्लीन ग्रीस फ्री स्लाइड मतलब जो हम लोग नॉर्मली स्लाइड जो हम यूज़ करते हैं गाइस, इस स्लाइड को सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, डिटर्जेंट के साथ वॉश करेंगे और इसको सुखाएंगे एंड then इसको फ्लेम पे पास करेंगे। फ्लेम यहाँ पे नीचे आ, कहीं भी फ्लेम से इसको आ, कुछ टाइम के लिए, कुछ मिनट के लिए इसको रैपिडली आगे पीछे आगे पीछे करते रहेंगे, जिसकी वजह से ये अच्छे से सूख जाए। After then on that slide make smear, यानी हमें स्मीयर बनाना है, तो by using sterile wire loop and cell suspension, जो सेल सस्पेंशन का हम लोग इसे यूज़ करेंगे तभी तो bacteria को हम आइडेंटिफाई कर पाएंगे, वहाँ पे bacteria को सॉल्यूशन डाल करके। सो वायर लूप हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, जो ये वायर लूप गाइस है वो निको नाइक्रोम वायर का है। ये नाइक्रोम वायर के पास ऐसा प्रॉपर्टी होता है जिसकी वजह से जल्दी से ये हीट हो जाता है और जल्दी से कूल हो जाता है, रैपिडली हीट एंड कूल, जिसकी वजह से हम लोग निक्रोम वायर का यूज़ करते हैं इसमें।
क्योंकि जो प्रैक्टिकल परफॉर्म करेंगे वो जल्दी हो जाएगा। आफ्टर मेकिंग स्मीयर, जैसे ही स्मीयर बन जाता है the slide is allowed to air dry. After then हमें जो हमारा स्मीयर बना है उसको हमें एयर ड्राई करना है। आफ्टर एयर ड्राई, जैसे हम एयर ड्राई कर लिया हमने जो हमने स्मीयर बनाया था उसका, देन हमें रैपिडली पास आउट करना है फ्लेम से तीन या चार बार, जिसकी वजह से इसका हीट फिक्सेशन करना है। गाइस कभी भी ये समझ लेना कि हीट फिक्सेशन करना है यानी हीट फिक्स करना है, डेट मीन्स आपको rapidly three to four times heat पे पास करना है जो आपके पास जो स्लाइड है। तो गाइस आगे टर्म आएंगे हीट फिक्सेशन, तो आप समझ जाइएगा, डेट मीन्स हमें फ्लेम पे पास करना है ताकि वो हीट फिक्स हो जाए। Fifth point, now add few drop of different dye indicator. जो भी हम लोग डाई इंडिकेटर यूज़ करना चाहते हैं उनमें से लेंगे और डाल देंगे कहाँ पे, तो into the surface of slide जो हमने स्मीयर बनाया था वहाँ पे। Next point is now allow the glass slide for drying few second, यानी कुछ सेकंड के लिए छोड़ देंगे ड्राइंग होने के लिए। आफ्टर देन जो स्लाइड है उसको वॉश करेंगे टैप वाटर यानी रनिंग वाटर, किसी भी वाटर से। And then to wash the excess stain, मतलब क्यों वॉश कर रहे हैं, तो जो एक्सेस स्ट्रेन स्टेन हम स्टेनिंग कर रहे हैं ना, तो जो भी एक्स्ट्रा होगा वो हट जाएगा। सिर्फ हमें जो हमारी ये स्लाइड हो गई और स्लाइड के यहाँ पे जो भी bacteria है, तो गाइस जब हम स्टेनिंग करते हैं तो जब हम डालते हैं तो ये पूरा फैल जाता है। तो फैलने से क्या होगा कि जैसे हम लोग टैप वाटर से क्लीन करेंगे तो ओनली ये हट के ओनली जो हमारा bacteria जहाँ पे होगा उसी रीजन पे लाइक स्टेनिंग होगी। नाउ विप वाइप करेंगे यानी सुखाएंगे नीचे का हिस्सा जो हमारा स्लाइड है। गाइस स्लाइड के इसका जो नीचे का हिस्सा है इसको वाइप करेंगे अच्छे से टिश्यू पेपर से या क्लॉथ से, कॉटन का। Put the cover slip over the smear, यानी जो हमारा बीच में जो स्मीयर बना हुआ है तो इसी स्मीयर के ऊपर ऐसे एक आ, हमें क्या करना है, कवर प्रोवाइड करवाना है। आफ्टर देन क्या करना है और इसको प्लेस कर देना है माइक्रोस्कोप के नीचे, जहाँ से हम लोग देख सकते हैं माइक्रोस्कोप के अंदर। और गाइस हम लोग क्या देखेंगे तो इसका वही शेप और अरेंजमेंट देखेंगे किस टाइप का है, तभी तो हम आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि स्पाइरलाई है, बेसिलाई है, कॉकी है, विब्रियो है। सो गाइस ये हो गया कंप्लीट simple staining. अब हम बात करते हैं डिफरेंशियल स्टेनिंग के अंदर सबसे पहला gram staining. जो डिफरेंशियल स्टेनिंग है इसमें जनरली टू या दो से ज़्यादा हम लोग इसमें डाई सॉल्यूशन का यूज़ करते हैं। Gram staining, जो ये gram staining है, the method is developed by Hans Christian Gram in 1884। 1884 में इसका डेवलप हुआ था ये।
और guys next point is the differential staining technique by which gram positive और gram negative bacteria is identify is called gram staining. जो हम डिफरेंशियल स्टेनिंग करते हैं इसके अंदर जब हम पता करते हैं ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव bacteria को, तो उसी प्रोसेस को हम बोलते हैं gram staining. Gram staining इसलिए करते हैं ताकि हम इन दोनों को आइडेंटिफाई कर पाएँ। और जो गाइस इसके अंदर डिफरेंस है वो देख लेते हैं। आफ्टर स्टेनिंग, स्टेनिंग करने के बाद अगर पर्पल या ब्लू कलर आता है तो ग्राम पॉजिटिव है, रेड या पिंक कलर आता है तो ग्राम नेगेटिव है। जो सेल वॉल है वो ट्वेंटी टू थर्टी नैनोमीटर का और थिक और सिंगल लेयर ग्राम पॉजिटिव में होता है। बट ग्राम नेगेटिव में जो सेल वॉल है वो eight to twelve nanometre thick और टू लेयर होता है। ग्राम पॉजिटिव bacteria की बात करें तो आउटर मेम्ब्रेन एब्सेंट होता है, इसमें आउटर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होता है। जो पेप्टिडोग्लाइकन लेयर होता है वो मल्टी लेयर का होता है, पेप्टिडोग्लाइकन लेयर जो होता है वो सिंगल लेयर होता है। और लिपिड कंटेंट कम होता है एक से चार परसेंट, इसमें लिपिड कंटेंट कितना होता है ग्यारह से बाईस परसेंट, यानी हाई होता है। एग्जाम्पल में स्ट्रेप्टो, स्टेफिलोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस और बेसिलस, और इसमें विब्रियो इकोलाई। सो गाइस इसका अब हम लोग देख लेते हैं प्रोसीजर। प्रोसीजर से पहले जो भी रिक्वायरमेंट्स होगा प्रोसीजर में वो देख लेते हैं। तो एक ग्रीस फ्री, एक clean grease free free slide. So guys जैसा कि मैंने आपको बताया था clean grease free free slide बनाने के लिए हमें क्या करना होता है, तो डिटर्जेंट से साफ करके उसको फ्रेम पे पास आउट करो। और आफ्टर दैट हमें क्या चाहिए, bacteria का सेल सस्पेंशन, जो हमने सेल सस्पेंशन रेडी किया है। निक्रोम वायर लुक चाहिए, प्राइमरी स्टेन क्रिस्टल वॉयलेट, यानी क्रिस्टल वॉयलेट से हम लोग स्टेन करेंगे, कोई भी एक ले लो। और मॉर्डेंट में ग्राम आयोडीन लेना है और डीकलराइजिंग एजेंट में हमें 95% अल्कोहल कोई सा ले लो, जैसे कि इथेनॉल यहाँ पे हमने ले लिया 95%, जिसकी वजह से हम लोग उसका जो कलर है वो हटाएंगे। और काउंटर स्टेन करने के लिए एट द एंड हम लोग सेफ्रानिन या फुसिन का यूज़ करेंगे। सो गाइस देख लेते हैं क्या प्रोसीजर है। तो सबसे पहले हमें क्लीन ग्रीस फ्री स्लाइड लेना है। आफ्टर देन हमें एक स्मीयर बनाना है, जैसे कि मैंने आपको बताया था गाइस, निक्रोम वायर लूप और जो bacteria का सेल सस्पेंशन है गाइस वो भी आप लिख लेना यहीं पे। तो इन दोनों का यूज़ करके यहाँ पे स्मीयर एक बनाएंगे। स्मीयर बनाने के बाद उसको अगेन वही करना है कि एयर ड्राई करना है, हीट फिक्स करना है, यानी heat fixation. After then flood smear with crystal violet for two minute, यानी स्मीयर में क्रिस्टल वॉयलेट को मिक्स करना है अच्छे से टू मिनट के लिए छोड़ देना है। And wash slide with tap water, again जो हमारा स्लाइड है उसको टैप वाटर से वॉश करना है। और flood smear with gram iodine for two minute, यानी स्मीयर में अगेन ऐड करना है, क्या ऐड करना है तो ग्राम आयोडीन।
After then treat the slide with decolorizing agent, यानी decolorizing agent 95% alcohol ethanol का हम लोग यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो क्या करेगा, डिकलराइजिंग एजेंट है यानी कलर को हटा देगा। After then wash slide with water, किसी भी वाटर से कर लेना, tap water. Flood the smear with fuchsin और सेफ्रानिन। सो गाइस स्पेलिंग देख लेना, सेफ्रानिन थोड़ी सी गड़बड़ है तो स्पेलिंग ठीक कर लेना। फुसिन और सेफ्रानिन कोई सा भी यूज़ करके हमें स्मीयर में आफ्टर देन ऐड करना है। आफ्टर देन क्या करना है, वो वॉश करना है वाटर से स्लाइड को और उसके बाद ऑब्जर्व करना है। ऑब्जर्व कर, क्या करना है तो ग्राम पॉजिटिव या नेगेटिव है कैसे पता चलेगा। जो gram staining जब हम करेंगे एट द एंड जो ऑब्जर्वेशन क्या करेंगे तो आफ्टर gram staining जो ये पूरा प्रोसेस हमने कर लिया, उसके बाद अगर पर्पल या ब्लू कलर आएगा तो ग्राम पॉजिटिव bacteria है, बट अगर रेड या पिंक कलर आया तो ग्राम नेगेटिव bacteria है। तो इस तरह से हमें ये पूरा प्रोसेस फॉलो करना है। सो गाइस यहाँ पे एट द एंड अब हम पढ़ेंगे acid fast staining. Acid fast staining में क्या करना देखते हैं, सबसे पहले इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं, आफ्टर देन इसके प्रोसीजर को देखेंगे। तो सबसे पहले in nature there are variety of micro organisms, each micro organisms have some special character. जो हमारा नेचर है इसमें बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वैरायटी है और इनके पास स्पेशल कैरेक्टर है परफॉर्म करने के लिए। सो ये जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है इतने सारे, तो ये simple staining प्रोसीजर के द्वारा स्टेन्ड हो जाते हैं, बट कुछ नहीं हो पाते हैं। और वो नहीं हो पाते हैं, क्यों नहीं हो पाते हैं? Because they have waxy covering on its surface. So guys तो अब उनका स्टेनिंग नहीं हो पाता इस प्रोसेस से, तो हमें acid fast staining का यूज़ करना होता है इस दौरान, जिससे हम लोग आ, पता कर पाते हैं, क्या आइडेंटिफाई कर पाते हैं acid fast staining से कि ये जो bacteria है ये एसिड फास्ट है या नॉन acid fast ऑर्गेनिजम्स है। तो इसको सबसे पहले जो डिस्कवर किया था जो साइंटिस्ट थे उनका नाम है पॉल एरिच एरलिच 1833 में। जो acid fast ऑर्गेनिज्म है और नॉन acid fast ऑर्गेनिजम्स है, इसमें डिफरेंस क्या है? जो ऑर्गेनिजम्स जो स्टेन्ड हो जाते हैं acid fast staining की टेक्निक के द्वारा और जो उनका बट डोंट गेट डिकलराइज, उनका जो कलर है वो नहीं हटता है स्ट्रॉन्ग एसिड से एडिशन करने के बाद भी, तो वो आ जाते हैं acid fast ऑर्गेनिजम्स में। बट जो organisms after stained with strong acid वो डिकलराइज नहीं होते हैं, तो वो आ जाते हैं नॉन acid fast ऑर्गेनिजम्स में। सो इसका क्या प्रोसीजर है, अगेन हमें वही करना है, ग्रीस फ्री ग्रीस फ्री स्लाइड लेना है।
और प्रिपेयर करना है एक smear by using nichrome wire loop और जो bacteria का सस्पेंशन है, अगेन लिख लेना गाइस, तो इतना तो याद हो ही गया होगा आपको भी गाइस। तो अगेन ऐसे ही करना है process. After then air dry करना है, हीट फिक्सेशन करना है, उसके बाद जो स्लाइड है उसको एडिशन करना है, स्टेनिंग कर रहे हैं ना, तो Z N C F stain का हमें यूज़ करना है आ, उस स्मीयर में, और उसको रख देना है बॉइलिंग वाटर में, बॉइलिंग वाटर बाथ पे, और थ्री टू फाइव मिनट के लिए स्ट्रीमिंग करनी है। After then during streaming, streaming के दौरान जेड एन सी एफ को ऐड करते रहना है बार बार। इससे क्या होगा कि जो हमारा स्लाइड है वो अवॉइड ड्राइंग ऑफ स्मीयर, यानी ड्राइंग होने से बचाएगी। Further the slide is treated to the decolorizing agent. उसके बाद जो हमारा स्लाइड है उसको हम ट्रीट करेंगे डिकोलराइज एजेंट से, जैसे कि गाइस 95% अल्कोहल यानी एसिड अल्कोहल यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं हम लोग, तो जो स्टेन है वो डिसअपियर हो जाएगा जब हम उसको वॉश करेंगे। तो आफ्टर डिकलराइजेशन, जैसे डिकलराइजेशन कंप्लीट होगा वाटर से वाटर वॉश कर देंगे, एंड देन फर्दर जो स्मीयर है उसको अगेन ऐड क्या करेंगे तो काउंटर स्टेन के साथ एडिशन करेंगे स्मीयर में। तो जो यहाँ पे काउंटर स्टेन है यूज़ करेंगे वो क्या है, तो वन परसेंट मेलाचाइट ग्रीन है, या फिर हम यूज़ कर सकते हैं zero point three percent methylene blue. और आफ्टर देन टू मिनट के लिए हमें छोड़ देना है। वैसे ही जैसे ही टू मिनट कंप्लीट होगा स्लाइड को हमें वॉश करना है, कवर स्लिप लगानी है और एयर ड्राइड कर एयर ड्राइड करके हमें माइक्रोस्कोप के नीचे ऑब्जर्व करेंगे। सो गाइस ये हो गया complete video of first part. So first part ये पूरा कंप्लीट हो गया गाइस। सेकंड पार्ट में हम लोग देखेंगे नेक्स्ट के वीडियो, नेक्स्ट के टॉपिक्स को। सो वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना गाइस और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। So thanks for watching our video.